आज मैं आपको अहोई माता अष्टमी की कथा सुनाने जा रही हूँ। यह व्रत कार्तिक लगते ही अष्टमी को किया जाता है। जिस बार की दीपावली होती है, अहोई अष्टमी भी उसी बार को पड़ती है। इस व्रत को वे स्त्रियाँ करती हैं जिनके संतान होती है। ये संतानों की लंबी आयु या दीर्घायु के लिए किया जाता है। एक साहूकार था जिसके सात बेटे थे, सात बहुएँ तथा एक बेटी थी। दिवाली से पहले कार्तिक वदी अष्टमी को सातों बहुएँ अपनी इकलौती ननद के साथ जंगल में मिट्टी खोद रही थीं। वहीं स्याहू सेई की मांद थी। मिट्टी खोदते समय ननद के हाथ से सेई का बच्चा मर गया। स्याहू माता बोली कि मैं तेरी कोख बांधूंगी। तब ननद अपने सातों भाभियों से बोली कि मेरे बदले अपनी कोख कौन बंधवाएगा, तो सातों भाभियों ने मना कर दिया। छोटी वाली भाभी ने सोचा कि अगर मैं कोख बंधवाने से इनकार कर दूंगी तो घर में सास ससुर क्या कहेंगे, सास नाराज़ होंगी। ऐसा विचार कर ननद के बदले छोटी भाभी ने अपनी कोख बंधवा ली। इसके बाद जब उसके कोई भी बेटा होता तो सातवें दिन वो मर जाता। एक दिन उसने पंडित को बुलाकर पूछा कि मेरी संतान सातवें दिन क्यों मर जाती है। तब पंडित ने कहा कि तुम सुरही गाय की पूजा किया करो, सुरही गाय स्याहू माता की भाईली है, तब तेरी कोख का बच्चा जिएगा। इसके बाद से वह बहू प्रातःकाल उठकर चुपचाप सुरही गाय के नीचे सफाई आदि कराती। गौ माता बोली कि आजकल कौन मेरी सेवा कर रहा है, सो आज मैं देखूंगी। गौ माता बहुत तड़के उठी, क्या देखती हैं कि एक साहूकार के बेटे की बहू उसके नीचे सफाई कर रही है। गौ माता उससे बोली कि मैं तेरी सेवा से प्रसन्न हूँ, इच्छानुसार जो जी चाहे मांग लो। साहूकार की बहू बोली कि स्याहू माता तो तुम्हारी भाईली है और उसने मेरी कोख बांध रखी है, सो मेरी कोख खुलवा दो। गौ माता ने कहा अच्छा। अब वो गौ माता समुद्र पार अपनी भाईली के पास उसको लेकर के चली। रास्ते में कड़ी धूप थी, सो वो दोनों एक पेड़ के नीचे गरुड़ पखानी पक्षी होता है जो उसका बच्चा था, सांप उसको डसने लगा। तभी साहूकार की बहू ने सांप मारकर उसके नीचे ढाल को दबा दिया और बच्चे को बचा लिया। थोड़ी देर में गरुड़ पक्षी वहां आई और वह खून को देख करके तो वो देख करके समझ गई। तो उसने कहा उससे, साहूकार की बहू से, कि तू क्या मांगती है। वह बोली, सात समुद्र पार स्याहू माता के पास पहुंचा दो। गरुड़ पंखनी ने दोनों पंखों को अपने फैलाकर उनको पीठ पे बिठा लिया और स्याहू माता के पास पहुंचा दिया। स्याहू माता उसे देखकर बोली कि बहन बहुत दिनों में आई।
फिर कहने लगी कि बहन, मेरे सर में जूं पड़ गई है। तब सुरही के कहने पर साहूकार की बहू ने सलाई से उसकी जुएं निकाल दी। इस पर स्याहू माता प्रसन्न हो गई और कहने लगी कि तूने मेरे सिर में बहुत सलाई डाली है, इसलिए सात बेटे और बहू होगी। और वह बोली, मेरे तो एक भी बेटा नहीं है, सात बेटा कहाँ से होंगे? स्याहू माता बोली, वचन दिया है, वचन से फिरूं तो धोबी कुंड पर कंकरी होऊं। तब साहूकार की बहू बोली, मेरी कोख तो तुम्हारे पास बंद पड़ी है। यह सुनकर स्याहू माता बोली कि तूने मुझे बहुत ठग लिया, मैं तेरी कोख खोलती तो नहीं, लेकिन परंतु अब खोलनी पड़ेगी। जा, तेरे घर तुझे सात बेटे और सात बहुएं मिले, तू जाकर उजमन करियो, सात अहुई बनाकर सात कढ़ाई करियो। वह लौटकर घर आई तो देखा सात बेटे सात बहुएं बैठी हैं। वो खुश हो गई। उसने सात अहोई बनाई, सात उजमन किए तथा सात कढ़ाई की। रात्रि के समय जेठानियाँ आपस में कहने लगी कि जल्दी जल्दी नहाकर पूजा कर लो, कहीं छोटी बच्चों को याद करके रोने ना लगे। थोड़ी देर में उन्होंने अपने बच्चों से कहा कि अपनी चाची के घर जाकर देखा कि वो आज अभी तक रोई क्यों नहीं। बच्चों ने जाकर कहा कि चाची का तो कुछ पता नहीं है, खूब उजमन हो रहा है। यह सुनते ही जेठानियाँ दौड़ी दौड़ी उसके घर गईं। वहाँ जाकर देख कहने लगी कि तूने कोख कैसे छुड़ाई? वह बोली, तुमने तो कोख बंधाई नहीं, सो मैंने कोख खोल दी। स्याहू माता की कृपा से मेरी कोख खुल गई है। जिसको देखकर सभी जेठानियाँ बहुत प्रसन्न हो गईं। तो जिस प्रकार साहूकार की बहू की कोख खोली, उसी प्रकार सभी कहानी सुनने वाले सभी लोगों की कोख खोली। और स्याहू माता की जय।